हेलो चिल्ड्रन, आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ नेक्स्ट टॉपिक जो कि Pollution है। और ये Pollution होता क्या है आप सभी जानते होंगे जनरली कि what is Pollution. एक सिंपल लैंग्वेज में हम, अ, देखते हैं, जैसे हम सड़क पर जा रहे हैं, व्हीकल से जो भी धुआँ वगैरह निकल रहा है, बहुत ज़्यादा कहीं डस्टिंग हो रही है, कहीं और भी जो एक्टिविटी सुबह सुबह जैसे मॉर्निंग में हम जाते हैं तो देखते हैं बहुत सारी इस तरीके की एक्टिविटी होती है और हमें मालूम है ये सब क्या है, Pollution है। तो एनवायरनमेंट में हमारे जो भी इस तरीके की अनडिज़ायरेबल एक्टिविटी हो रही हैं, जिनको हम नहीं चाहते लेकिन वो हो रही हैं और होती भी हैं, जो कि डेली रूटीन का एक हिस्सा है, हमें नहीं मालूम ये हमारे ऊपर क्या इफेक्ट डालती हैं। तो जो Pollution है वो क्या होता है और पॉल्यूटेंट क्या होते हैं, कितने तरह का ये Pollution होता है और इसके क्या साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। ओके, तो सबसे पहले Pollution के बारे में हम जानते हैं कि जो हमारे एनवायरनमेंट में, मैंने जैसे बताया है यहाँ पे definition, addition of any undesirable constituent का, अनडिजायरेबल जो कि हम अपनी इच्छा से नहीं करते हैं, अनडिजायरेबल है कॉन्स्टिट्यूएंट इनटू आवर एनवायरनमेंट, जो इनका एडिशन होता है हमारे एनवायरनमेंट में, which can cause adverse effect on the environment. और इससे क्या होता है कि हमारे एनवायरनमेंट पे एक एडवर्स मीन्स कि बुरा इसका असर पड़ता है या बुरा प्रभाव पड़ता है। ओके, और इसके बाद लिखा है मैंने including human beings raw material. आप हमारे एनवायरनमेंट पे, अ, रॉ मटेरियल जो होता है वो उस पर, और including human being. Human being हमारी ही लाइफ है, आपको मालूम है सभी कि जो ह्यूमन बीइंग्स होते हैं वो सबसे सुपीरियर होते हैं किसमें, एनिमल्स में। तो हम लोग भी <laughs> एनिमल्स ही हैं, तो आप लोग ज़्यादा डिप्रेशन में मत आ जाइए, हम लोग सुपीरियर हैं सबसे। ओके, तो ये Pollution इस तरीके से क्या होता है, अनडिजायरेबल कॉन्स्टिट्यूएंट जो कि हमारे एनवायरनमेंट में मिल जाते हैं या मिला दिए जाते हैं, उससे हमारा Pollution होता है। ओके, अब इसके बाद हम देखते हैं कि जो Pollution हो रहा है ये, इसी में हमारा Pollution के हिसाब से एक वर्ड होता है पॉल्यूटेंट्स। अब ये पॉल्यूटेंट्स वो आप, आ, मटेरियल हैं जो कि हमारे एनवायरनमेंट में मिला दिए जाते हैं या हमारे एनवायरनमेंट को पॉल्यूट कर रहे हैं, वो पॉल्यूटेंट कहलाते हैं। तो पॉल्यूटेंट होते क्या हैं कि undesirable substance that causes the pollution, जो कि हमारे एनवायरनमेंट में आ जाते हैं या मिला दिए जाते हैं और अनडिजायरेबल होते हैं। अनडिजायरेबल के बाद हमारे एनवायरनमेंट को क्या करते हैं, पॉल्यूट करते हैं। जो भी, अ, सब्सटेंस हमारे एनवायरनमेंट को पॉल्यूट करते हैं that are called the pollutants. Okay, तो इसके टाइप्स कितने होते हैं, टाइप्स ऑफ Pollution. इसके बाद है हमारा टाइप्स।
Types of pollution. अब ये कितने तरीके का होता है Pollution, ये भी हम देख लेते हैं। आपके कोर्स में ये five kind of pollution are there. तो पहला तो है air pollution and second one water pollution and third one soil pollution है एंड फोर्थ वन है नॉइस Pollution हो गया एक, एक है noise pollution and fifth one है रेडिएशन। ओके, तो इस तरीके के ये आपके, ये लिख देती हूँ मैं air pollution. तो ये five kind of pollutions are there in your course. तो आपके कोर्स में जो पांच तरीके के Pollution है, अब हम सबसे पहले इसको लेंगे Air pollution को। ओके, तो Pollution क्या है तो आप जान ही गए। तो चलिए अब आगे देखते हैं। सबसे पहले हम उठाते हैं इसको Air pollution. तो सबसे पहले हम देखेंगे air pollution. What is air pollution? आप सभी को मालूम है कि हमारे जो चारों तरफ है वो एयर होती है, हमारे एटमॉस्फेयर में एयर होती है। उस एयर में क्या होता है, एयर भी एक कंपोजिशन, कंपोजिशन है, composition of, uh, many gases. Okay, तो एयर का जो कंपोजिशन है, यहाँ मैं रेड से लिखती हूँ, एयर का जो कंपोजिशन होता है, देयर आर, uh, जैसे कि composition, composition of air. Air का कंपोजिशन क्या होगा, सबसे पहले तो एन टू है, इसमें नाइट्रोजन जो कि 78% होती है। फिर आते हैं ऑक्सीजन पे जो कि हमारी 21 से 22% तक होती है। और इसके बाद हमारे पास ये हो गई नाइट्रोजन हो गई, ऑक्सीजन हो गई और आर्गन, क्रिप्टन, इस तरीके की जो गैसेस हैं 0.02% होती हैं। और इसके बाद मॉइस्चर है, एयर है, अदर गैसेस, ये 0.9 है, 0.9%। Okay, and other gases, other gases ये होती हैं 0.2%, लगभग लगभग इतना होता है। ओके, तो इसका जो, अ, कंपोजिशन है वो O2 को कम, अगर हम ये कंपोजिशन हमारा एक आइडियल कंपोजिशन कहलाता है। आइडियल मतलब कि ये कंपोजिशन हमारा एयर का होना चाहिए। इट मीन्स कि अगर ये कंपोजिशन है, ये वाला कंपोजिशन नाइट्रोजन 78%, ऑक्सीजन उसमें 21 टू, अ, 22% है, आर्गन है, अदर गैसेस आर देयर। अगर ये कंपोजिशन है हमारे एटमॉस्फेयर में, हमारी एयर में, जो कि हम इनहेल कर रहे हैं जिस एयर को, तो ये आइडल कंपोजिशन है। अगर हम इसमें से ऑक्सीजन की का जो परसेंटेज है 21 से 22%, इस परसेंटेज को हम कम कर दें तो क्या होगा? कभी आपने सोचा अगर हम इस ऑक्सीजन के परसेंटेज को एयर कंपोजिशन में से कम कर दें तो क्या ये कंपोजिशन हमारा या एयर जो होगी वो पॉल्यूट कहलाई जाएगी? यस, ये पॉल्यूट ही कहलाई जाएगी और pollution is there in the air. तो Pollution कहाँ होगा? हमारी एयर में। हम ये जो कंपोजिशन है it should be, it should be there to inhale the air. इन हम आप लोग सभी सोच रहे होंगे कि मैम क्या करेंगे कि एयर, एयर का मीन्स हम ऑक्सीजन ही ले रहे हैं। नहीं, हम ऑक्सीजन नहीं लेते, हमारा जो ऑक्सीजन हम प्योरली ऑक्सीजन नहीं ले रहे, हम एयर को ले रहे हैं। एयर का जो कंपोजिशन है जो आपने छोटी क्लासेस में पढ़ा होगा, that is the seventy eight percent nitrogen है, ऑक्सीजन है, आर्गन है, क्रिप्टन है और अदर गैसेस हैं जो कि थोड़े थोड़े इसमें होती हैं। जो मेनली है वो नाइट्रोजन और ऑक्सीजन होती है। इस सेट के लिए तो हम आ, इस कंपोजिशन को अगर बिगाड़ दें, कम ज़्यादा कर दें किसी परसेंटेज को, जैसे मैंने अभी बताया, तो ये क्या कहलाया जाएगा? ये Pollution कहलाया जाएगा। किसमें? एयर में कहलाया जाएगा। यही मैंने लिखा है, the main pollutant are minute solid particle of ash. Ash, आप सोच रहे होंगे ऐश कहाँ से आई हमारे पास, तो ये ऐश जो है वो क्या होती है कि बहुत सारी बर्निंग ऑफ फ्यूल्स होती हैं। बर्निंग ऑफ फ्यूल्स, आप सोच रहे होंगे कि बर्निंग ऑफ फ्यूल कहाँ से आ गया? फ्यूल क्या है? जो हमारे आ, कई सालों के बाद जो जो फॉसिल होते हैं, फॉसिल फ्यूल जिसको बोलते हैं, जो ज़मीन के नीचे से हमको गेन होता है, जैसे कि पेट्रोल है, डीजल है और केरोसिन ऑयल है, ये सब क्या है? फ्यूल हैं। अब इनको जब हम, और ये इसमें क्या होता है, हाइड्रोकार्बन्स होते हैं जो कि जब जलते हैं, बर्निंग करते हैं, जब बर्न करते हैं तो एटमॉस्फेयर को पॉल्यूट करते हैं। क्या करेंगे ये वहाँ पे एटमॉस्फेयर में हमें क्या देंगे? कार्बन देंगे, हाइड्रोकार्बन देंगे, जो कि क्या करेंगे, हमारे एटमॉस्फेयर को पॉल्यूट करेंगे। तो ये हमारे, मैंने बताया जैसे कि बर्निंग ऑफ फ्यूल है, पार्टिकल ऑफ ऐश। ऐश कहाँ से आएगी? ऐश मीन्स कि बहुत सी माइनिंग इंडस्ट्रीज होती हैं, और उसके बाद में माइनिंग छोड़िए, जो स्टोन वगैरह होते हैं उनका वर्क होता है, उसकी कटिंग वगैरह हो रही होती है, तो कितनी सारी ऐश हमारे एटमॉस्फेयर में मिलती है। कभी आपने सोचा ये पार्टिकल कहाँ जाते हैं, कहाँ जाएंगे? ये सब हमारे एटमॉस्फेयर में घुल रहे हैं, जिसको हम इनहेल कर रहे हैं और हमारे एयर को पॉल्यूट कर रहे हैं। तो इसका क्या है कि ये सारे हाउसेज हैं, इंडस्ट्रीज हैं, इतनी इंडस्ट्री, आजकल इंडस्ट्रियलाइजेशन इस कदर हो गया है कि जहाँ देखो इंडस्ट्री, तभी सुप्रीम कोर्ट को ऑर्डर एक पास करना पड़ा कि आप इंडस्ट्री लगाइए, बहुत अच्छा है कि इंडस्ट्री लगाइए और जिससे कि हमारा कंट्री डेवलप हो, लेकिन इन इंडस्ट्री को कहाँ लगाना है, शहर से बाहर लगाना है, जिससे कि जो भी वहाँ पर ह्यूमन बीइंग्स रह रहे हैं, जो सोसाइटी वहाँ पर है, जिस शहर में है, वो इससे अफेक्टेड ना हो। Is it clear? तो एयर का कंपोजिशन आपको समझ आ गया। अब इसकी तरफ चलते हैं, particle of ash and carbon and harmful gases. Harmful gases कहाँ से आएंगी? व्हीकल से आएंगी, इंडस्ट्री से आएंगी, और बहुत सी हाउसेस में ऐसे बर्निंग होती है काफ़ी तरह की, उससे आएंगी। तो, अ, जो मेन, अ, हार्मफुल गैसेस हैं, एक तो कार्बन मोनोऑक्साइड, ये आपको मालूम है, हाँ, कहाँ से आएंगी, या तो कोल जलाएंगे, लकड़ी जलाएंगे, या है ना व्हीकल चलेगा। व्हीकल चलते ही आज आप देखिए सड़क पे जाइए और सड़क पे अगर हर उस पे रेड लाइट पे देखिए कितनी लंबी लंबी कतारें होती हैं व्हीकल्स की। वहां पे फोर व्हीलर होगा एक सिंगल आदमी और single person is there inside that, uh, four wheeler, लेकिन चलेंगे फोर व्हीलर पे, क्यों? एक शान है हमारी, टू व्हीलर इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, मेट्रो नहीं इस्तेमाल कर सकते, पब्लिक ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि हमारे पास पैसा है, हमें शो अप करना है और हमें किससे जाना है? फोर व्हीलर से जाना है। अगर हम अपने एनवायरनमेंट के बारे में सोचें तो हम ये सब काम ना करें। हमारी भी बहुत सारी जिम्मेदारी हैं इस Pollution को, अ, कम करने के लिए। ओके, तो कार्बन मोनोऑक्साइड है, excess of C O two, C O two means कि कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा एक्सेस में अगर हमारे किस में आ जाए, एटमॉस्फेयर में आ जाए, तो ये क्या करेगी, एक्सेस ऑफ सी ओ टू से, अ, एयर पॉल्यूट हो जाएगी। S O two sulphur dioxide आ जाए ज़्यादा तो पॉल्यूट हो जाएगी। हाइड्रोजन सल्फाइड है, element of chlorine and lead, even lead भी होता है जो कि हमारे किस में मिलता है, इस एयर में मिल जाता है। तो मैंने यहाँ पे, अ, नोट किया है कि air pollution, अब इसका air pollution का SOURCES क्या होता है, मैंने थोड़ा सा बता दिया ब्रीफली आपको कि air pollution किस तरीके से होता है, किस कारण से होता है। अब इसमें के दो रीज़न होते हैं, दो SOURCES होते हैं, किस किस तरीके से होता है। पहला तो यही है, पहला सोर्स है नेचुरल सोर्स जो कि अपने आप ही होता है, नेचर के थ्रू होता है। एक होता है man made SOURCES। Man made source तो बड़ा भयंकर होते हैं, आपको मालूम है। नेचुरल SOURCES जो हैं वो किस तरीके के होते हैं, जैसे कि ऐश फ्रॉम बर्निंग वॉल्केनो, कोई वॉल्केनो फट गया है, उसकी ऐश बहुत ऊंचाई तक जाती है और क्या होती है, एयर को पॉल्यूट करती है। इसी तरीके से है ये डस्ट एंड स्टॉर्म। स्टॉर्म आते हैं, भयंकर स्टॉर्म आते हैं। हमारे इंडिया में तो इतना नहीं होता, अमेरिका में जैसी कंट्री में जो कि बहुत फुली डेवलप्ड कंट्री अपने आप को कहता है, वहाँ इतने भयंकर स्टॉर्म आते हैं कि बहुत ज़्यादा वहाँ पे तबाही होती है। इसी तरीके से बर्निंग फॉरेस्ट, जो कि फॉरेस्ट होते हैं उनमें अचानक से आग लग जाती है, कोई उसको जाके जलाता नहीं है। आप सोच रहे होंगे ये कैसे लग जाती है, ये अपने आप ही ऑटोमेटिकली जब टेम्परेचर हाई हो जाता है तो क्या होता है कि वहाँ पे एक साथ अचानक से आग लग जाती है।
इसी तरीके से मैनमेड SOURCES होते हैं। मैनमेड SOURCES में वेहिकुलर व्हीकल्स जितने होते हैं वो क्या होते हैं, वो जब फ्यूल जलता है, मैंने बताया फॉसिल होते हैं, फॉसिल फ्यूल होता है, और जब ये जलता है तो क्या छोड़ता है, सी ओ टू छोड़ता है, कार्बन मोनोऑक्साइड छोड़ता है, सल्फर डाइऑक्साइड छोड़ता है, और भी बहुत सी डेंजरस गैसेस आर रिलीजिंग। तो इसी तरीके से इंडस्ट्रीज, कोई इंडस्ट्रीज है वहाँ पे चल रहा है काम, वर्क हो रहा है, चिमनी है वहाँ पे बनी हुई है, बहुत ऊंची ऊंची चिमनी होती हैं, लेकिन है क्या अल्टीमेटली जा तो वो एटमॉस्फेयर में रही है, जो भी उसकी वेस्टेज है, जो भी हार्मफुल गैसेस है वो जाएंगी तो ऊपर ही जाएंगी, तो एयर में ही और एयर के साथ मिक्सअप होके एयर को पॉल्यूट करेंगी। इसी तरीके से ब्रिक क्लिन्स हैं, ये ब्रिक क्लिन्स क्या है, इनको हिंदी में ईंटों के भट्टे बोलते हैं। ये क्या होते हैं यहाँ पर, आ, पहले तो ये शहरों में हुआ करते थे, अब सुप्रीम कोर्ट ने इसको बैन कर दिया है कि अगर आपको ईंटें ये डेवलप करना है, एस्टेब्लिश करना है, आप शहर से बाहर जाइए करिए। उसमें बहुत ऊंची ऊंची क्या होती हैं, चिमनी लगा दी जाती है, लेकिन हमेशा आपने देखा होगा जब कहीं जा रहे हो आप तो जो रोड साइड अगर ये कोई होता है तो वहाँ जाके गौर करिए कि बहुत ऊंचाई की चिमनी लगी होती है, लेकिन वहाँ से भी हर समय फ्यूम्स जो होते हैं, स्मोक बाहर निकल रहा होता है, और स्मोक क्या कर रहा है, वो एयर को जाके पॉल्यूट कर रहा है। और तो ये हो गए मैन मेड SOURCES। अब हम एक एक करके लेंगे इसमें, जैसे कि कार आ, हमारे व्हीकल में तो वही है, कार डीजल से चलेगी या पेट्रोल से चलेगी, और फॉसिल फ्यूल जब चलेगा तो ये सब क्या है, हार्मफुल गैसेस, वो क्या रिलीज करना ही करना है। और वो गैसेस कहाँ जाएंगी, एयर में जाएंगी, एयर को जाके पॉल्यूट करेंगी। तो three gaseous pollutant are found, C O two होता है एक, तो इससे जो होता है वो होता है सी ओ टू होता है, एस ओ टू होता है, एंड कार्बन मोनोऑक्साइड होता है, जो कि very very poisonous to human being. इसका कंट्रोल हम व्हीकल वेहिकुलर जो पॉल्यूटेंट है या POLLUTION है इसको हम किस तरीके से रोक सकते हैं, एक ही उसका वो है कि we should use the C N G, C N G और अनलेडेड पेट्रोल। पहले अनलेडेड पेट्रोल की तरफ हम लोग गए थे, गवर्नमेंट गई थी, लेकिन अब सी एन जी को प्रीफर किया जा रहा है और मोस्टली आगरा में तो सी एन जी के बिना आप चला ही नहीं सकते अभी। लेकिन फोर व्हीलर जिनके पास पर्सनल है उनके लिए ऐसी कोई गाइडलाइन जारी नहीं करी है, लेकिन जितने भी ऑटो हैं, जितने भी ई रिक्शा हैं और जितनी भी बसेस हैं वो सभी सी एन जी से ही रन कर रही हैं। ओके, तो और इसमें क्या है, लेड फ्री पेट्रोल का इस्तेमाल करिए। पेट्रोल आपको अपने टू व्हीलर में, फोर व्हीलर में चाहिए तो आप लेड फ्री जो होता है, अब तो वो यूरो फोर वाले जो व्हीकल्स आ रहे हैं उनको यूज़ करिए। ओके, इंडस्ट्रियल Pollution जो है आजकल इंडस्ट्रीज लगातार बढ़ती जा रहे हैं, जैसे कि इंडस्ट्रियल Pollution, ये जैसे कि मथुरा रिफाइनरी, आप सोचिए कि ये जो आगरा में इसका वो क्या हुआ था, जो रिफाइनरी का स्मोक जो थे वो, अ, उसको Pollution कर, पॉल्यूट कर रहे थे ताजमहल को। तो सुप्रीम कोर्ट ने इसको बैन किया था रिफाइनरी को कि आप अपने जो स्मोक का है वो उसको चिमनी को दूसरी तरफ शिफ्ट करिए, जिससे कि वहाँ का जो स्मोक है एयर को पॉल्यूट ना करे और जिससे कि हमारे ताजमहल को कोई खतरा ना हो। इस तरीके की रिफाइनरीज, और आप जानते हैं रिफाइनरीज में तो क्रूड ऑयल आता है कहाँ से, ओएनजीसी क्रूड ऑयल से टैंकर के थ्रू भेजती है यहाँ रिफाइनरीज में। और रिफाइनरीज में क्या होता है, उनको क्या किया जाता है, साफ़ किया जाता है, प्योर किया जाता है, जिससे कि किसी से, अ, केरोसिन बनती है, किसी से पेट्रोल बनता है, किसी से डीजल बनता है। वहाँ पे कितना Pollution होता होगा, कितना, अ, ज़्यादा गैसेस रिलीज होती होंगी, हार्मफुल गैसेस, जिनको वो चिमनी के थ्रू ऊपर निकालते हैं। लेकिन चिमनी के थ्रू निकालेंगे कहाँ जाएगी, तो एयर में ही ना। तो इस तरीके से ये होगा हमारा इंडस्ट्रीज में। इसी तरीके से main industrial air pollutant are CO two, S O two and, uh, carbon monoxide. ये इसका भी है, ये इसका भी है। ओके, इसी तरीके से एक वर्ड आता है, the smoke release by the factory chimney into the air consist of particulate. In industry से जो एयर निकलती है दैट कंटेन, इस इंडस्ट्री से जो एयर निकलेगी, एयर कंटेन्स पर्टिकुलेट, पर्टिकुलेट। अब आप कहेंगे ये क्या है, ये क्या बला है, तो पर्टिकुलेट जो वर्ड है वो फॉर Air Pollution के लिए इस्तेमाल होता है। एनीथिंग सॉलिड और लिक्विड, सॉलिड और liquid particle suspended in the air. अब एयर में जो पर्टिकुलेट इंडस्ट्री में वर्क हो रहा है, वहाँ पे Pollution हो रहा है, वो एयर में जा रहा है। अब एयर में जो पर्टिकुलेट्स हैं, पर्टिकुलेट एक, अ, वर्ड है जो कि पर्टिकुलेट हम इस्तेमाल करते हैं किसके लिए, जो भी सॉलिड तेज है, सॉलिड और liquid suspended particles that are mix in the air that are called the particulate. Okay, तो Air Pollution, एनीथिंग सॉलिड और liquid suspended in the air, it include, ये क्या क्या इंक्लूड करेगा, एनी सॉलिड और लिक्विड, एनी सॉलिड और liquid suspended, suspended in the air in called particulate, particulates. Okay, अब इसको ये जो पार्टिकुलेट्स हैं तो इसमें क्या-क्या होना चाहिए? इट इंक्लूड, पार्टिकुलेट्स में क्या-क्या करते हैं? It include smoke, it include smoke plus fumes plus, plus soot. Okay, ये तीनों चीजें इसमें होती हैं। And other combustion by product ये होते हैं, plus combustion of by products, ये सभी चीजें किसमें होती हैं? पार्टिकुलेट्स में होती हैं, जो कि एयर को पॉल्यूट करते हैं।